दोस्तों HSC ग्रुप सी ग्रुप डी भर्ती को लेकर जो है आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि सबसे पहले कौन सी भर्ती पूरी की जाएगी और अगर ग्रुप नंबर छप्पन, ग्रुप नंबर सत्तावन TGT भर्ती की ज्वाइनिंग करवा दी जाती है तो जो ग्रुप डी की जो कट ऑफ है वो कितनी डाउन में जाने वाली है और ग्रुप डी भर्ती की जो तीसरी जो लिस्ट है वो कब तक आएगी। अब कमेंट में ये मत पूछना कि भाई दूसरी लिस्ट कब आ चुकी है। और इसके अलावा जो है दोस्तों फायर ऑपरेटर ड्राइवर की भर्ती, आपकी जेई की भर्ती जो ये पेंडिंग में है, इसी को लेकर जो है दोस्तों आप सभी के साथ एक जानकारी शेयर करनी है। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। तो सबसे पहले जो है दोस्तों अब ग्रुप सी की भर्ती की अगर हम बात करें तो दोस्तों ग्रुप सी के जो है छप्पन सत्तावन TGT भर्ती और आपकी ड्राइवर की जो भर्ती फायर ऑपरेटर वाली और जेई की भर्ती, इन पर जो है दोस्तों अभी फाइनल रिजल्ट पेंडिंग है। इन सभी का इन सभी का जो फाइनल रिजल्ट अभी पेंडिंग है। हाईकोर्ट से आदेश मिलने के बाद ही इन भर्तियों का फाइनल रिजल्ट HSC के द्वारा जारी किया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों 19 तारीख का क्या मामला है। 19 तारीख को सरकार के द्वारा और HSC के द्वारा जो है क्या-क्या तैयारियां की जा चुकी हैं। दोस्तों अब आपकी आचार संहिता कभी भी लग सकती है। ये कहने की बात होती है कि भाई आचार संहिता लगने के बाद जो है भर्तियों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सीधी सी बात है दोस्तों, भर्तियां आपकी नहीं होती हैं। अपने पीछे का डाटा चाहे उठा के देख लेना कि आचार संहिता में क्या-क्या कर सकते हैं, सरकार क्या-क्या करवा सकती है और क्या नहीं कर सकती है, तो ये सब देख लेना आप। क्योंकि इनके अलावा HKRN के तहत भी भर्तियाँ आपकी काफ़ी पेंडिंग में पड़ी हुई हैं, जिनके ऑनलाइन आवेदन तो मांगे जा रहे हैं लेकिन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट नहीं किया जा रहा। इस पर भी जो दोस्तों हमने अलग से वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो को देख लेना। इसमें जो है दोस्तों ग्रुप सी के लिए जो TGT भर्ती है, TGT भर्ती का 19 मार्च को पता लगेगा। लेकिन अब HSC के द्वारा जो है दोस्तों एक एप्लीकेशन हाईकोर्ट में दायर की है रिजल्ट को लेकर कि इनका रिजल्ट निकाला जाए या फिर नहीं निकाला जाए। अगर 19 तारीख से पहले आपका रिजल्ट आता है TGT भर्ती वालों के लिए तो आपके सामाजिक आर्थिक मापदंड के 5 अंक नहीं जुड़ेंगे। और 19 तारीख के बाद अगर आपका फैसला आता है तो 19 तारीख को जो 5 अंक के ऊपर जो कोर्ट केस है उसमें कोर्ट का क्या फैसला रहता है कि भाई 5 अंक भर्तियों में दिए जाने चाहिए या फिर नहीं दिए जाने चाहिए, तो ये तो आपको पता लग जाएगा, सीधा कन्फर्म है कि भाई 5 अंक मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे। उसके बाद जो है दोस्तों ग्रुप नंबर छप्पन, ग्रुप नंबर सत्तावन जो कि बहुत ही हाईलाइट ही आपका चला हुआ है, हालांकि इस पर जो है दोस्तों काफ़ी ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो इसको कैंसिल करवाने के लिए हैं और काफ़ी ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो इसका रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। कैंसिल करवाने वाले वो कैंडिडेट हैं जिनका या तो सी टी ग्रुप सी का ही एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हुआ, या फिर उनका जो है ग्रुप नंबर छप्पन, ग्रुप नंबर सत्तावन जो एग्ज़ाम है वो बढ़िया नहीं हुआ, तो वो कैंडिडेट चाहते हैं कि इसको कैंसिल किया जाए। लेकिन काफ़ी कैंडिडेट जो है इसके पक्ष में भी हैं कि भाई इसको कैंसिल नहीं, इसका रिजल्ट निकाला जाए। आप सभी को पता है दोस्तों, कोई भी एग्ज़ाम होता है तो सरकार के द्वारा पूरे ताम झाम लगाकर जो है एग्ज़ाम करवाया जाता है, वो चाहे पुलिस फोर्स हो या फिर सेंटर हो या फिर आपके आने जाने की सुविधा को लेकर हो, तो इस प्रकार से पूरा ताम झाम लगाकर एक एग्ज़ाम जो है करवाया जाता है। अब एग्ज़ाम हो चुके हैं, इनको ये तो है नहीं कैंसिल किया जाएगा। बाकी एक प्रतिशत चांस ज़रूर हैं कि हाई कोर्ट के द्वारा क्या फैसला लिया जाता है इस पर, नहीं तो भाई हो सकता है इकतालीस क्वेश्चन जो आपके रिपीट हुए हैं इनको हटाकर बाकी के जो क्वेश्चन है उस पर भी आपका रिजल्ट जो है निकाला जा सकता है। तो वो देखते हैं दोस्तों उन्नीस तारीख को क्या रहता है इस पर। तो इसके साथ साथ जो है दोस्तों ड्राइवर भर्ती के लिए भी पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में एप्लीकेशन एचएससी के द्वारा लगा रखी है रिजल्ट को लेकर और जेई भर्ती के रिजल्ट को लेकर भी। इनके अलावा जो है दोस्तों, इन सभी के अलावा 2020 की जो आपकी हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की जो भर्ती है, मेल एंड फीमेल और फीमेल दुर्गा शक्ति की, इसकी भी वेटिंग लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। और जो ग्रुप डी भर्ती की जो दोस्तों मैंने सेकंड लिस्ट के बारे में स्टार्टिंग में जो बताया था कि भाई पूछना मत कब आई थी, वो लिस्ट जो है दोस्तों वो थी आपकी जिन कैंडिडेट के कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स थे वो कैंडिडेट एचएससी ऑफिस गए थे और एचएससी ने इनका समाधान कर दिया और इनका रिजल्ट निकाल दिया। ये वो लिस्ट थी। तो ये सेकंड ही लिस्ट बोल सकते हैं हम इसको, लेकिन थर्ड लिस्ट आएगी और ये आपकी फाइनल लिस्ट होने वाली है, ये आपकी लास्ट रहेगी क्योंकि अभी दो सौ, दो हज़ार छः सौ साठ कैंडिडेट भी बचे हुए हैं, उनका रिजल्ट भी जो है पाँच अंक के ऊपर टिका हुआ है। हालांकि कोर्ट का क्या फैसला आता है पाँच अंक को लेकर, पाँच अंक दिए जाएंगे या फिर नहीं दिए जाएंगे, इस पर जो है दोस्तों उन्नीस तारीख को पता लगेगा। जानकारी अच्छी लगी दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो यूट्यूब चैनल Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जो है दोस्तों जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।